मिथला माइनोरिटी टिंडल कॉलेज एंड हॉस्पिटल एक मिघाट दर्भंगा लांचल में दांत मूं और जबडे के रोप का इलाज एक ही छट के नीची आधुनिक तरीके से क्योंकि यह शरीर के सबसे नाजुक अंग है और इसका उपचार भी विशेशक्र से होना चाहि बिहार का गौरब हर दिन सुभा नौ बजे से शाम चार बजे तक दांत मूं और जबडे से संबंद समस्याओं का इलाज किया जाता है अधिक जानकारी के लिए जल्द संपर्ग करें मिथला माइनोरिटी टिंडल कॉलेज एंड हॉस्पिट दर्भंगा एसस्पि ने सुच पर देकि सिंवारा के भरवारा बगार से तीन अपराजियों को गिरफ्तार किया गया जिनके पास से बरामधवा पिस्टर दर्भंगा एसस्पि ने बताया जिस सिंवली थाना चेतर के बिछोड़ी के पास यह नवा कार्ड पगड़े गई जो गारियों से चुडाती थी डीजल मुद्वनी MLC सुमन महा सेच का बड़ा फैसला का कि अगर इंडिये टिकट नहीं देगी तो होंगे निर्दलिये ख़ड़ा दर्भंगा एससा थाना पर डियोसपि बिरजु पासमान ने सभी ट्रैफिक पुलिस को दिया प्रसिक्षन और हिदायत दर्भंगा के बार्ड मुक्ति मोर्चा एवंग बार्ड में डिबे ग्राओं के लोगों की बैठक सिंग्वारा में लघ्यासरा के नहुए स्टेडियम में एक्सपो 22 में 5000 वस्तमें की गई डिस्प्ले सभी अधिकारियों ने लगातार किया निर्च्छन खरिदारों की बड़ी भीर दर्भंगा नगर निगम को दोनार पेट्रोल पंप ने डीजल देना किया बंद लाखों का बकाया नगर आएक तो कहने पर प्रारम किया फिर दर्भंगा डिम्सेच अधिक्षिक ने कहा कि टेंडर में अगर कोई उनका नाम लेकर ग्रत इसमाल करता है तो उनका पैसा बेकार हो जाएगा निस्पक्षता से होगा टेंडर साथ तारिकों दर्भंगा नगर निगम की मेयर बजट प्रसूत करेंगी अस्ताइश समिती की बैठक दर्भंगा के सिंग्वारा थाना च्छेतर के भरवारा बजार में पुलिस को गूप सूसना मिली थी कि कुछ पदमास यहां पर सोने चांदी के दुकान को लूटने वाले हैं पुलिस गस्ति तेज कर दी गए थी इसके बाद मुहमद नुसाद नामे के बेक्टिक किराए के मकान में था पुलिस ने गुप सूसना के दाहर पर जब चापे मारी की तो मुहमद नुशाद के पौकिट से एक दिसी पिस्टल इवग मनोहर कुमार के पास से गोली बना मत क की गई है गौर तलब है कि ये सब ही भरवाना बजार में डेक्रेटिक योज़ना बना रहे थे और इस बात कि सूचना दर्भंगा एससपी को मुली थी एससपी ने ततकात सिंवारा थाना को सूचना डिसक्राइट टेकनिकल टीम में गुप सूचना के अधार पर कर रहे की जिसमें दो मोटर साइकिल दो मूबाइल भी बरामत किये गए महरास्ट नंबर की ये गारी एनेच पर हमेशा गारियों से पेचोल और डीजर निकाल कर चोड़ी करती थी और कंटेनर में रखकर बेज़ देजी थी आज पुलिस ने गुप सूचना के अधार पर समी थाना चेतर के बिछोली के पास ख़़ेर कर इनोवा की इस गारी को पकरा जिसमें करीब दो दरजन से जैदा कंटेनर रखे थे जिसमें डीजर थे का जाता है कि ये सबी डीजर चुड़ाए हुए थे हलाकि बेक्ती कार छोड़कर भागने में सफल रहा पुलिस करीब दो दरजन कंटेनर के साथ इनोवा को जब्त कर सिम्वी थाने लाई यातायात थाना के पास जीएसपी आज बिर्जु पासवान ने सभी यातायात से संब्धि ट्रैफिक पुलिस को विसेश पर सिक्षन रंग हिदाय दी है जिसमें ये कहा गया है कि आप कोई कारवाई न करें अगर कोई आपके साथ गरत बेभार करता है तो इसकी सुचना वड़ी पतातिकारी को दे इसके आलावा बिर्जु पासवान ने कहा कि अब ठंडे का वर्दी हड़ जाएगा और गिस्म कालिमी वर्दी कल से प्रारब हो जाएगा उद्देश यह है कि यातायात को हमनों सुचारो रूप से संचालन कर सके इनों को निर्देश बार बार यह दिया जाता है कि किसी भी ब्रत्ते के साथ अच्छा बिहेव करना है अगर उसके बारा इची भी तरह का याता या तुमिन का उलंगन किया जाता है तो स्तिनियत का अभिकाली को इसके बारे हम भुता है जिकेम करें इस बारी को लेकिन कारवाई फुद नौपा है उसे बिशुर्ण बढ़ जाएगा ठंडावना और जिस मुकालीं जो इनी फर्म है वाद पहना जाएगा सुमन महा सेट मुधबनी के MLC है और इस बार NDA ने जद्यू को टिकेट मुधबनी से मिलने के बाद नराज सुमन महा सेट ने आसका कि भारती जंदा पार्टी करकरता नेताओं को अपमानित होना पर रहा है इसलिए आज जो मुधबनी में पूरे छेत्र से भारती जंदा पार्टी के करकरता आया है इनका कहना है कि अगर जद्यू भारती जंदा पार्टी को सीट नहीं देती या NDA सुमन महा सेट को टिकेट नहीं देती तो वो निर्दल ये खरा होंगे और ये भी मालूम है कि त्रीय स्वरिय पंचैति नौप की घुस्ता हो चुकी है कि आपको मालूम है कि पुर्ग में 2015 से 20h तक आप लोग के भीच में मैं पार्ट्सक्थ के हाते लगातार आप लोग के भीच में था इतना भी बंदपडा जत्पत्रीयों के इसमान के लिए लगातार बात्ति के साथ तूल के के जत्पत्रीयों कुस्त python साथ तारीकू तर्वंगा नगर निगम की अस्थाई समिती की बैठक बुलाए गई है जिसमें 2022-23 के लिए बजट परस्ताव पारित की जाएंगे इस मौके पर मुनी देवी और के साथ जिप्टी मेर भरस्तानी भी मौजूद रहेंगे गौरतलब है कि मौनी देवी का यह पाहला बजट है मातर दो मेना पहले ही मेर के पद पर आसी नहीं थी इनके समक्ष एक चुनोती है कि दर्भंगा के जनित में किस तरह का बजट पारित करवाए दर्भंगा जीएम सीच में दस विभागों के करीब 96 आवेदकों ने टेंडर डाले हैं इसमें इस बात की सूसना अधिक्षक कोई मिली की कोई उनके नाम पर पैसे की बात कर रहा है या कह रहा है कि उनके आदमे टेंडर उनके मिलेगा तो ये बाते गलत हैं कोई इस जहांसे में नहीं आए कोई जो लोग काते होंगे जरदिख्षक से हम दिला जाने नहीं जाने मेरा अपना कोई बात समझ गए न और ना मैं किसी से उपक्रित हुआ हूँ और ना मैं किसी को उपक्रित करना चाहता हूँ केंडर के सर्तों के अनुरूप जो निविदादा का का फाइनांसियर बीड उसको क्वालिफाइ करवाएगा उसी को मिलेगा कोई बेख्त नहीं दिला सकता है चाहिए कोई क्लिम करें तो मैं उनके जागता हूँ उनका मित्र हूँ उनका परचित हूँ कोई नहीं हूँ का पैसा परवाद लेगा समय मरबाद हूँ दर्वंगा नगर निगम के द्वारा दोनार पेट्रोल पंप से हमेशा ट्रैक्टर एवंगान गारियों करें डीजल ली जाती थी लेकिन 75 लाख रुपिया बकाय ब्रहने के कारण पेट्रोल पंप के द्वारा नगर निगम को डीजल की आपुर्ति बंद कर दी गए जिसे हाकार मजगा सफाई प्रभावित होती कि बाद में नगर आई के चार दिन के में पैसे मिलने के अश्वासन पर पुर्ण स्टार्ट किया गया अभी मलब नहीं दे रहे हैं कि दे रहे हैं फिर अभी जेस्ट पांच मित पहले चालो किये हैं उपर से नगर आया उसी जी का मेरे प्रोप्राइटर के पास पून आया था तब उन्होंने और कि आज ये जो उन्होंने चार दिन का टैंड दिन जी है लहरिया सराय के नहरी स्टेडियम में करोना संक्रमन की दो साल के बाद यहां पहली बार प्रदेश एवंग देश के बिभीन कोनों से हैंडलूम हैंडी क्राफ्ट फरनीचर एवंग अन सामग्रियों के पांच हज़ार्स की लगभग विक्रेता यहां पहुंचे हैं इस समद में कहा गया है कि इस बार हैंडलूम के बरहावा देने की देश से इस तरह के कारकरों का आज़न किया गया है गेप में तीन साल तक कोई परदस्नी दरभंगा में नहीं हुआ पूरे डिस्टिक में हम लोगों ने बड़ी हिम्मत करके अभी मानिये डियम साहब और एस डियो साहब से परमिशन लेके इस परदस्नी को लगा रहे हैं और इसमें परदेश के कोने कोने से बारत वर्स के को करने कोने से लोग आये हैं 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 लोम हैंडी क्राप घर में उप्योग होने वाली फरनीचर और बहुत सारी वस्तू है जो इसमें कम से कम पांच हजार वस्तू में डिस्पिले की जाएगी दर्वंगा के सिंवारा में आज काफी लोगों को इस पात के लिए आक्रोश था कि सरकार जो बार्ट प्रियुजदा के तहत बागमत्य के बायत तत्वंद का निर्मान कर रहे हैं उसे तत्कार रोका जाएं क्योंकि बाग से दूबने वाले गाउं की संख्या लगवई 108 है यहां पर लोगों ने कहा कि पचफुटिया बाम्त के निर्मान की प्रिक्रिया जो बंधि उसे सुभू किया जाए बागमत्य प्रियुजना का बाया ठत्वंद है उसको नहीं बाधने के लिए थाणा को जाड़ा कर द्रभंगा मौला गंज के टिंपू चालक हत्याकान को लेकर द्रभंगा SSP ने कहा सिग्र होगी अप्रादे को गिरक्तारी अनुसंधान जारी दर्वंगा की प्रभारी SSP अशोक कुमार प्रसाद में आज पताया कि ट्रेंपू चालक हत्याकान में कई अनुसंधान पर कार चल रहा है अनुसंधान में उस पर मामने भी दर्व थे और रॉंग डरेसन से एक बाइक आई थी जिसमें तीन सबात थे सबी बिंदों पर जात चल रही है दिखिए जिस रात ये घटना घटी है वो घर से गह थे वहाँ पर टिंपू लेके और उस जगह पर एक बाइक भी मिली है